जोहार झारखंड, जय झारखंड। आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं आप ठीक होंगे। आज का लाइव वहीं से जहां जब भी कोई ऐसी मनोस्थिति सामने आती है, जब खुद को दुविधा में थोड़ा सा हतोत्साहित स्थिति में पाते हैं, तो एक ही जगह को चयन करने का अवसर मिलता है, शमशान। पुनः वीडियो के माध्यम से ये जो बगल में कब्र है ये विकास का है, और ये बगल में ये प्रकाश का कब्र है। दोनों के कब्र के बीच से जहाँ उन्हें दफनाया गया है वहीं से आज संदेश, क्योंकि मेरा आदत रहा है और जाहिर सी बात है लोग सवाल करते हैं कि कहीं तुम भी लोगों की तरह बदल तो नहीं जाओगे, तो उन्हें एक ही संदेश देना चाहेंगे, जो संदेश शमशान से दिया करते हैं वे बदलाव की गुंजाइश, उनसे ये मत अपेक्षा रखिएगा कि वे बदल जाएंगे। परिस्थितियाँ बदलेंगी, चेहरे का रंग ढंग बदलेगा, लेकिन विचारधारा वही रहेगी, सिद्धांत वही रहेगा। क्योंकि शमशान में जो बैठकर संदेश देते हैं उन्हें विशेष कोई व्यक्तिगत इच्छा नहीं होती है, मोह की कोई विशेष इच्छा नहीं होती है, लोभ की कोई विशेष इच्छा नहीं होती है, क्योंकि हम स्पष्ट है, हम वहाँ बैठकर संदेश दे रहे हैं जहाँ सच्चाई है, जहाँ एक दिन सबको अपने आलीशान मुकाम को, मंजिल को, ज़िंदगी की चकाचौंध को, अपनी उपलब्धियों को, अपने नाम को, अपनी पहचान को सब समाप्त करके यहाँ आना पड़ता है। शमशान से संदेश। और जाहिर सी बात है मनोबल विचलित होना भी स्वाभाविक है, क्योंकि कल जो कदम महाअधिवेशन के माध्यम से हम लोग बढ़ाने जा रहे हैं कहीं ना कहीं एक चैलेंजिंग होगा। इस राज्य में अब तक रहा है राजा का बेटा राजा बनेगा, या तो कोई पूंजीपति का बेटा विधायक बनेगा, एमएलए बनेगा, एमपी बनेगा, या फिर जिसके सर पर बड़े बड़े उद्योगपति, कॉर्पोरेट्स, बिल्डर का हाथ होगा, वे लोग पॉलिटिक्स करेंगे। हम लोग उस धारणा को बदलने का प्रयास करने के लिए जा रहे हैं। स्वाभाविक ही आसान नहीं है, बिल्कुल कतई आसान नहीं है। और कल शुभ चिंतकों के साथ साथ विरोधियों की भी निगाहें हैं, होना भी चाहिए। हम विरोधियों का सम्मान करते हैं क्योंकि हमारी लड़ाई उनसे वैचारिक है, शरीर से नहीं है। लेकिन जाहिर सी बात है वैचारिक लड़ाई में भी कहीं ना कहीं आप जब आपकी आयु की अपेक्षा में उम्मीदें ज़्यादा होती हैं, आपकी आयु की अपेक्षा में विरोधियों और विपक्षियों की फौज ज़्यादा खड़ी होने लगती है, तो स्वाभाविक की बात है थोड़ा सा विचलित होना पड़ता है। और जब जब विचलित होते हैं तो मुझे एक ही जगह याद आती है, शमशान। और फिलहाल अपने जीवन के दो ऐसे शख्स जिनको खोने के बाद काफ़ी व्यथित रहे हैं, और जाहिर सी बात हम वहाँ तभी एंट्री मारते हैं जब जीवन में कोई ऐसी परिस्थिति मेरे सामने आती है जो मुझे लगता है कि कठिनाइयाँ हैं, और कठिनाइयों से सामना यहीं से होता है क्योंकि यहीं सच्चाई है। तो फिलहाल सबसे पहले तमाम राज्यवासियों को मैं निवेदन करना चाहूँगा, जाहिर सी बात है बहुत सारे साथियों ने स्वाभाविक है प्रश्न करना भी लाजमी है कि हम लोग टेलीफोनिक माध्यम से, कम्युनिकेशन माध्यम से उनसे नहीं बात कर पाए। स्वाभाविक है, क्योंकि अभी भी हमारे जो मैसेज है टेक्स्ट, उसमें लगभग सत्ताईस सौ तिरासी मैसेज है, यानी समझ सकते हैं तीन हज़ार लोगों का मैसेज अनसेंड, मैंने सॉरी अनसीन पड़ा हुआ है, जिसको हम सीन तक नहीं कर पाए हैं। तो लिहाजा आप भली भांति आप हमारी स्थिति और परिस्थिति को समझते हैं। तो कुल मिलाकर आपसी शिकवे गिले को भुलाकर, आपका मित्र, आपका भाई होने के नाते, आपका साथी होने के नाते, आ, आज सॉरी अब कल नहीं, भले रात है, लेकिन ये तो हम लोग बारह बजे से पार हो चुके हैं, नहीं आज अठारह तारीख विनोद धाम बलियापुर में राहुल दा धन्यवाद, जो महाधिवेशन का आयोजन रखा गया है झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के माध्यम से, उसमें सभी को सादर आमंत्रित करते हैं और आपसे विनम्र प्रार्थना करते हैं इस अवसर में या आप अपनी उपस्थिति देकर हमारे हौसले को अफजाई करें, हमारे साथियों के हौसले को अफजाई करें, और जो एक करवट ले रही है, एक नई सोच विचारधारा जो करवट ले रही है, उस विचारधारा का समर्थन करने के लिए हमारा हौसला अफजाई करें। और साथ ही विशेष संदेश रहेगा हमारे बगोदर, नावाडी, डुमरी, तोपचांची और बिशुनगढ़ के जो साथी आएंगे, जैसा कि हम लोग का प्लानिंग हुआ है कि एक जगह जमा होकर, जिसमें टीएपी हाई स्कूल ग्राउंड जो हमारे गांव का फुटबॉल मैदान है, वहाँ से जमा होकर लगभग साढ़े सात बजे तक हम लोग वहाँ जमा होकर फिर वहीं से एक साथ विनोद धाम बलियापुर के लिए निकलेंगे। धन्यवाद भोला दा। तो फिलहाल संदेश यही रहेगा, ज़्यादा विशेष नहीं क्योंकि रात्रि है। गोड्डा से धन्यवाद भारती दा, और ज़्यादा विशेष नहीं, यही कहेंगे कल के महाधिवेशन के लिए आप सादर आमंत्रित हैं। आपकी उपस्थिति हमारे हौसले, हमारे सहयोगी, हमारे साथी, हमारी टीम के हौसले को इंक्रीज करने का, इम्प्रूवमेंट करने का कार्य करेगी। और जाहिर सी बात है, बहुत सारे लोगों के जहन में ये चर्चाएं चलने लगी हैं कि जो मुद्दों पर आज हम लोग बात कर रहे हैं, स्वाभाविक सी बात है, इन मुद्दों पर कभी जो हमारे राजनीतिक दल हैं वे बात करती थी, वे लोग भी इसी तरह की बातें करते थे, लेकिन समय के साथ वे बदल चुके हैं। तो हम लोग स्पष्ट कहना चाहेंगे, आ, हम लोग बदलाव के लिए आए हैं, बदलाव के लिए नहीं, बदलाव के लिए आए हैं, और स्वयं सिद्धांतों के साथ नहीं बदलेंगे। हमारे जो साथी हैं, उम्मीद करते हैं उनको भी इस प्रकार से ट्रेंड किया जाएगा, उनको भी इस प्रकार से आ, ट्रेंड किया जाएगा जिससे कि वे भी जो आज जैसा हम हैं वैसा वे लोग रहें। राणा दा मलेशिया से धन्यवाद। बदलाव सिद्धांतों में ना हो, इसकी पूर्ण प्रयास करेंगे। जहाँ तक व्यक्तिगत की बात है तो निश्चय ही हम लोग अडिग हैं, हठी हैं, जिद्दी हैं और उस स्वभाव को आज भी कायम रखे हैं, इसलिए आज डेढ़ साल तक आंदोलन में जिंदा रखे हैं, वरना अच्छे अच्छे लोग अवसर बहुतों को मिला और आज देख सकते हैं। तो फिलहाल ज़्यादा विशेष नहीं, उम्मीद रखिए हम लोग अंतिम सांस तक लड़ाई लड़ेंगे जनता के हित के लिए। और ये उम्मीदें तब और दुगनी बढ़ जाती हैं जब विदेशों से, पहले लोग जब विदेश फंडिंग का नाम सुनते थे तो उनके जहन में आता था कि कोई देश विरोधी ताकतें किसी को इस देश में हावी होने के लिए फंडिंग कर रही है। लेकिन जी नहीं, विदेश फंडिंग का मतलब अब ये देश विरोधी ताकतें नहीं, विदेशी फंडिंग का मतलब अब वो मजदूर हैं जो इस देश से बाहर हैं, उन्हें भी उम्मीद है, या फिर कहीं ना कहीं जो नीतियाँ बनाई गई हैं उनसे वे छले गए हैं, तभी तो वो विदेश में हैं। चालीस प्रतिशत खनिज संपदा देने वाला राज्य, जब यहाँ के बेटे, जब कोई कहता है कि हम सत्ताईस साल से अबू धाबी में हैं, अपना घर परिवार, अपने रिलेशन, अपने गांव की पगडंडियाँ, अपना पीपल का छाँव और नीम के पत्ते, वह नहर, वह किलकिलाते पेड़ों पे बैठे पक्षियाँ, वो नदी की धारा, सत्ताईस साल से उनको छोड़कर हम अबू धाबी में बैठे हैं, तो पीड़ा होती है। वह पीड़ा को हम लोग भी अनुभव करते हैं। तो लिहाजा हम लोग इस बात से आश्वस्त रखते हैं और उसी पैटर्न के चलते, जिस पैटर्न को आज हम लोग चैलेंज करके बदलने के कगार पर खड़े हैं, उसी पैटर्न के कारण आज लोग कहीं ना कहीं हम लोग को ईर्ष्या भाव से भी देखते हैं। उनकी ईर्ष्या को भी हम लोग प्रेम देना चाहते हैं। धन्यवाद पटेल दा सऊदी अरब से, Saudi, Oman, Mauritania, Senegal, Tanzania, UAE, Malaysia, Kuwait, South Africa, लगभग सत्रह अठारह कंट्री से प्रेम मिला, उसके लिए आभार। आजीवन आपके प्रेम का जो कर्ज है वो आजीवन रहेगा, इसे उतार पाना संभव नहीं। तो फिलहाल साथ ही जो भी सहयोग मिला उसके लिए आभार। और अब चूँकि आज अब अधिवेशन का समय आ चुका है, इसीलिए अब थोड़ा सा आप लोग प्रयास करें कि मैंने डोनेशन को अब बंद करें बंद करें। आपका जितना भी सहयोग मिला वो हम लोग के लिए उम्मीद से ऊपर है, उम्मीद से बढ़कर है, इसके लिए आपका तहे दिल से आभार। और साथ ही आज जितने भी हमारे कार्यकर्ता साथी हैं उन्हें विशेष निवेदन और संदेश होगा कि थोड़ा सा धीरज के साथ, संयम के साथ, अनुशासन के साथ, मर्यादा के साथ अपना जो भूमिका है कल के अधिवेशन के लिए। ट्यूनेशिया से जोहार घनश्याम दा, बिल्कुल हमने तो कहा कि लगभग सत्रह अठारह कंट्री से आए हैं। ट्यूनेशिया से दादा का जोहार घनश्याम दा, उम्मीद करते हैं आपका प्रेम हमें लाख गुना हौसला देने का कार्य करेगी। सुनील दा मुंबई से हैं, जोहार। कुवैत से बाबू दा जोहार, बहुत बहुत आभार आपके प्रेम के लिए। हम लोग एक साधारण सा छात्र उम्मीद नहीं किए थे कि हम लोग के ऊपर इस प्रकार की लोग उम्मीदें टिकाएंगे। कोशिश करेंगे जो उम्मीदें टिकाई गई हैं उन पर खरा उतरने की हम लोग प्रयास करेंगे। हम लोग भी साधारण मनुष्य हैं, विशेष कोई चमत्कारिक नहीं है, बस कुछ प्रतिभाएं हैं जो लोगों से भिन्न हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है। बिल्कुल विवेक सादा, आपने जो शब्द कहा है जातिवाद, हम लोग प्रयास करेंगे। और ऐसा नहीं है कि हम लोग और इसके लिए प्रयास नहीं कर रहे, सभी लोगों को जोड़ने का काम है। और निश्चय ही आपको और भी कोई सुझाव लगे, बिल्कुल जातिवाद एक चैलेंजिंग है और भारत और झारखंड की राजनीति में इसे आप नकार नहीं सकते हैं, तो हम लोग प्रयास करेंगे कि इससे एक सर्वधर्म और जमात की बात हो, सभी वर्गों को लेकर चले, हम लोग प्रयास करेंगे। बाकी लोगों का काम है जहर घोलना, आप देख सकते हैं। लगा, लगातार आज मनुष्य मनुष्य में जितना जहर घोलता है, उतना तो खैर आज जहर में भी असर नहीं होता है। तो इसलिए लोगों का बात को इग्नोर करते हुए आप इस बात को फोकस कर सकते हैं। और कल के महाअधिवेशन में आपने जो जाति शब्द का प्रयोग करते हुए सवाल किया था दादा, आप कल के महा, बिल्कुल महाअधिवेशन में आके देख सकते हैं। वहाँ सर्वधर्म मैंने संभाव साफ़ शब्द में कहा जाए तो सभी वर्ग, सभी जात, सभी धर्मों के लोग उपस्थित रहेंगे और उपस्थित ही नहीं रहेंगे, वे लोग अपनी राय को भी रखेंगे, वे लोग अपने विचारों को भी सुझाएँगे। तिरुपति से जोहार मिथुंदा को, वे लोग अपने राय को सुझाएँगे कि कैसे हम लोग बेहतर कर सकते हैं। बाकी ज़ाहिर सी बात है, कमियाँ और खामियाँ हर एक में होती है। लोगों ने नानक, बुद्ध, सुकरात में कमियाँ रही हैं तो हम तो उनके चरणों के धूल के बराबर हैं। हम लोगों ने कभी एटीट्यूड नहीं किया है कि हम हैं तो हम ही हम हैं। हम में भी कमियाँ हैं, हम में भी खामियाँ हैं, लेकिन समय के साथ और आपके सवालों के साथ उसे हम लोग बेहतर करने का प्रयास करेंगे। हम लोग कोशिश करेंगे कि बेहतर हो। ओमान से मुनिदा, जोहार आपको। तो फ़िलहाल कल के लिए संदेश यही होगा, कल के महाअधिवेशन के लिए बलियापुर विनोद बाबू की विचारधारा, जहाँ रग रग में कन कन में कॉमरेड ए के राय की विचारधारा, आज उसी माटी से हम लोग शंखनाद एक नए परिवर्तन की प्रयास की ओर बढ़ने की चेष्टा करेंगे। आप इस उपस्थिति में आशीर्वाद हेतु निश्चय निश्चय ही पधार कर आशीर्वाद देने का कष्ट करेंगे। नंद किशोर दा सऊदी अरब से जोहार दादा, लगभग लगभग सत्रह से अठारह कंट्रियों से प्रेम आया है, समर्थन आया है, सहयोग आया है, उसके लिए धन्यवाद। प्रेम कुमार मिश्रा दा जोहार, सागिर अंसारी दा जोहार, दिल्ली से विजय रजक दा जोहार, जीत जीतू महतो दा बिल्कुल दादा हम लोग प्रयास करेंगे सभी वर्गों को साथ में ले जाया जाए और उसके लिए हम लोग जैसे ही महाधिवेशन समाप्त होगा उसके बाद चर्चाएँ करेंगे। बाकी आपके सवालों के लिए हम लोग स्पेशल एक दिन लाइव आएँगे। बाकी ठीक है, सभी अच्छे से रहिए। जोहार सऊदी से गिरधारी दा हैं, जोहार दादा, हीरा लाल दा जोहार। बाकी सोने का समय है थोड़ा, हम लोग को भी कल पॉसिबल नहीं है उतना सुबह उठ पाना, इसीलिए थोड़ा सा सोने के लिए हम लोग चेष्टा करेंगे। मुंबई से हीरा दा जोहार, खुर्शीद इमाम दा बेंगलोर से जोहार दादा, जय झारखंड, जोहार झारखंड। आज का संदेश शमशान घाट से। शमशान का अर्थ जहाँ सच्चाई, जहाँ मोह माया से थोड़ा लोग दूर, निजी स्वार्थ लोभ से थोड़ा दूर। तो इसीलिए जो लोग सवाल करते हैं उन्हें बस यहीं बैठकर यही उत्तर देंगे। विश्वास रखिए, लोग बदलेंगे, मौसम बदलेंगे, लेकिन हम लोग अपनी विचारधारा सिद्धांत के साथ अडिग रहेंगे। जोहार झारखंड, जय झारखंड। कोलकाता से आशीष दा के जोहार।
और फिलहाल देख बिल्कुल विकास और प्रकाश की जो शमशान जहां उन्हें दफनाया गया है, वहीं से बैठकर रात्रि के लगभग डेढ़ बजे अपना ये संदेश आप सबों के बीच। और संदेश इसलिए क्योंकि जब जब विचलित होते हैं तो अब स्पष्ट हम यहीं से अपना संदेश देने का कार्य करते हैं। लोग क्या सोचे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि कहा गया है पीठ पीछे उनकी ही बात होती है जिनमें कुछ बात हो। जब तक जिंदा हो तब तक निंदा होगी, इसलिए निंदा से घबराने की आवश्यकता नहीं। संतोष द मुंबई से जोहार। इसलिए यदि आप निंदा से घबराने की आवश्यकता नहीं है, जिंदा है तब तक निंदाओं का सामना करना पड़ेगा। फिलहाल कल के अधिवेशन के लिए आप सादर आमंत्रित हैं। आपकी उपस्थिति हमें गौरवान्वित करने का कार्य करेगी, हमें हौसला देने का कार्य करेगी। जोहार।